सरकार का तो यह कहना है कि ये तीनों जो ऑर्डिनेंस आए थे जिन्हें अब एक्ट के रूप में बदलना है, ये ट्रेडर्स फ्रेंडली हैं, farmers फ्रेंडली हैं, तो फिर farmers सड़कों पर क्यों?
देखिए, कोई भी चीज फ्रेंडली है या अनफ्रेंडली है, ये ना मैं तय कर सकता हूँ, ना राजनीतिक लोग तय कर सकते हैं, ना एग्रीकल्चर सेक्रेटरी तय कर सकते हैं किसी सूबे के, देश के। इसका जज केवल और केवल किसान है। किसान कहे ये व्यवस्था हमारे लिए अच्छी तो मैं मान लूँगा अच्छी, वो कहे अच्छी नहीं तो मैं नहीं मानूँगा किसी के कहने से। अंततः व्यवस्था किसके लिए? किसान के लिए। यह अध्यादेश किसको प्रभावित करते? किसान को। तो किसान क्या बोल रहा है यह देश के लिए महत्वपूर्ण हो जाता सुनना। अगर किसान कहता कि बल्ले बल्ले बहुत ही अच्छा अध्यादेश है तो मैं इसके पक्ष में खड़ा होता, और अगर हमारा किसान कह रहा है कि नहीं इससे आशंकाएँ गहराएँगी, इससे संकट हो सकते हैं भविष्य में, तो फिर सवाल उठेगा और उठना चाहिए। मैं कृषि क्षेत्र का बहुत विद्वान नहीं, बीएम सिंह साहब हैं, हरनाम भाई हैं, ये लोग ज्यादा बेहतर बताएँगे, लेकिन बुनियादी, मैं तो बुनियादी बात जानता हूँ। जब कोरोना में हर आदमी अपनी जान बचाए घूम रहा है दो गज की दूरी पर, और कुछ तो चार गज की दूरी पर बैठ रहे, चल रहे हैं, क्या उस समय अगर ये हजारों लोग पंजाब में, हरियाणा में, तमिलनाडु में, आंध्रा में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में उतरे हैं अपनी जान जोखिम में डालकर किसान, तो तफरी करने तो आए नहीं, पर्यटन करने तो आए नहीं, न शहर देखने आए हैं। ये ट्रैक्टर ट्राली लेके जो लोग आए हैं तो इनकी बात सुनी जानी चाहिए, इनकी व्यथा समझनी चाहिए। और एक बात मैं और कहूँ, जो मेरा नजरिया शुरुआत से रहा, भारत की कृषि सीमेंट उद्योग जैसी नहीं, स्टील इंडस्ट्री जैसी नहीं, हवाई जहाज उड़ाने की इंडस्ट्री जैसी नहीं, मोबाइल इंडस्ट्री की तरह नहीं है जो मोबाइल बनाते हैं, ये टू जी फोर जी का मामला भी नहीं है। इस कृषि को सरकारी संरक्षण और सरकारी सहयोग अनवरत चाहिए। ये वैसा ही क्षेत्र है, अगर इसकी तुलना ही मुझे करनी हो और मुझसे कोई कहे कि इसकी तुलना करके बताइए अमिताभ जी, तो मैं कहूँगा, इस मुझसे बेहतर तुलना हरराम भाई बता देंगे, बीएम सिंह भाई बता देंगे, तो मैं स्वागत करूँगा। जो लेकिन जो मेरी समझ में आता है प्रथम दृष्टया, मैं कहूँगा जैसे इस देश का प्राथमिक स्वास्थ्य क्षेत्र पूरी तरह निजी क्षेत्र को नहीं सौंपा जा सकता, जैसे इस देश की प्राथमिक शिक्षा किसी भी सूरत में पूरी तरह निजी क्षेत्र को नहीं सौंपी जा सकती, क्योंकि अगर ये दो काम हो जाएँ तो करोड़ों लोग बीमारी से मर जाएँगे बिना इलाज के और करोड़ों बच्चे पढ़ने से वंचित रह जाएँगे। मेरे उत्तर प्रदेश में सरकारी स्कूलों में बड़ा डंका पिटता है प्राइवेट स्कूलों का। ढाई करोड़ बच्चा पढ़ता है, लगभग ढाई करोड़। ये स्कूल बंद कर दो, प्राथमिक शिक्षा का निजीकरण हम कर दें, बाजार के हवाले कर दें, उसको बाजार फ्रेंडली बना दें, तो ये ढाई करोड़ कहां जाएगा? सुनील सिंह साजन के घर में पढ़ेगा कि उमाशंकर सिंह के घर पढ़ेगा कि नवीन श्रीवास्तव घर में जाकर पढ़ेगा? कहां जाएगा? एक करोड़ आदमी महीने में सरकारी अस्पताल से जुड़ता है किसी न किसी रूप में, दवा लेने जाए, चाहे एक्सरे कराने जाए, चाहे पट्टी बंधवाने जाए, एक करोड़ आदमी। ये सरकारी अस्पताल संरक्षण अगर नहीं पा पाएँगे तो ये एक करोड़ कहां जाएगा? ये अपोलो में इलाज करा सकता है क्या? कोई कार्ड हो, कार्ड से क्या होगा? मैक्स में करा लेगा क्या? नहीं ना। अरे मैक्स के तो दरवाजे में नहीं घुस पाएगा। वैसे ही मेरी दृष्टि में कृषि है। कृषि को हम पूरी तरह बाजार के हवाले नहीं कर सकते। ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस का कॉन्सेप्ट क्यों आया था जब देश आजाद हुआ? इसके पीछे भी तो चिंतन करना होगा हमको। ये क्यों आया था? ये इसी धारणा से प्रेरित होकर आया था। हमारे यहां की खेती वो है, जब हम पौधा लगाते हैं, तुलसी जी ही लगाएँ गमला में, कमजोर हैं अगर तो एक बांस की खपच्ची से बांध देते हैं डोरे से, ताकि तुलसी जी टिकी रहें। भारत की खेती को वही खपच्ची चाहिए, सत्ता की, शासन की, प्रशासन की, इमदाद की, संरक्षण की। किसान हाड़ तोड़ मेहनत कर सकता है, पूंजी के लिए उसको संरक्षण चाहिए, उसकी फसल की एक न्यूनतम गारंटी हो, ये इसके लिए तो सरकार ही कर सकती है, बाजार तो नहीं कर सकता।
मैंने एक विषय देखा, वो आ, आ, बाकी तो विद्वान लोग बताएँगे, लेकिन मैं व्यक्तिगत तौर पर उससे सहमत नहीं हुआ। हमने कहा कि आपदा के, राष्ट्रीय आपदा के अवसरों को छोड़कर अब इन नए कानून के मुताबिक आलू और प्याज भंडारण पर से सीमा हट गई। पढ़ने में बहुत छोटी बात है, इसका नतीजा पता है क्या होगा? मालूम है क्या होगा? हरनाम सिंह से अस्सी रुपया का ही जाएगा बोरा, और नोएडा में आठ सौ का बिकेगा आके किसी वक्त, अब को सोलह सौ का भी बिक जाए, क्योंकि भंडारण की क्षमता है जिसके पास वो खेल कर जाएगा। जिसके पास प्याज भंडारण की क्षमता है वो दो सौ रुपए किलो प्याज बेचेगा, लेकिन किसान से दो रुपया किलो ही लेगा। ये ठीक नहीं। नहीं, किसान की सबसे बड़ी मजबूरी मालूम क्या है? मैंने उस जीवन को जमीन पर खड़े होकर देखा है। उसके पास केवल एक कमी है नवीन जी, भारत के किसान के पास क्या और कोई कमी नहीं। दुनिया भर के किसानों से अव्वल है वो, इतनी विपरीत परिस्थितियों में खेती करता है। एक ही कमी है, उसके पास उतनी पूंजी नहीं कि वह अपनी फसल को रोक ले और महँगी होने पर बेच ले। तब तक के खर्चे कैसे चलेंगे? बिटिया का ब्याह सिर पे, अम्मा का ऑपरेशन कराना हक का, क्या करे? बैल खरीदना, वो मसूर को तीन साल होल्ड नहीं कर सकता, उड़द को होल्ड नहीं कर सकता। दिवाली पर सरसों को तेल बेचे तो महँगा बिकेगा, लेकिन दिवाली तक होल्ड कैसे करेगा? खाएगा क्या? बता दीजिए कितने आदमी ऐसे हैं जो बीएम सिंह बताएँगे या हरनाम जी बताएँगे, जिनके पास अपने कोल्ड स्टोरेज हैं, जो दस हजार कुंटल आलू पैदा करके कोल्ड में डाल देंगे, बोले जब दो हजार का बोरा बिके तब बेचेंगे, तब तक तो उनका घर बिक जाएगा। महाजन जिससे पैसा लिया है वो उनके गले में फांसी लगा देगा आके, उसका लाभ ये बिचौलिए उठाएँगे। दो को घाटा होगा, किसान को और उपभोक्ता को। और लाभ कहां जाएगा? जिसके पास पूंजी है। भारत के किसान के पास मेहनत है, त्याग है, तपस्या है, संघर्ष है, जिजीविषा है, पूंजी नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूं सरकार का संरक्षण होना चाहिए हर स्थिति में।